आज आईफोन में तीन कैमरास है, बट शुरुआत में सिर्फ एक ही था। और आप ये भी एक्सेप्ट कर सकते हैं कि सिंगल कैमरा को यूज़ करने का मतलब किसी डिजिटल कैमरा को यूज़ करना, बट ये केस नहीं था। आखिर क्यों आईफोन में तीन कैमरास हैं, यही मैं आज आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अब हम दो तरह के ट्रेडिशनल कैमरा कंसीडर करेंगे, पहले डीएसएलआर कैमरा और एक लो कॉस्ट डिजिटल कैमरा। हालांकि दोनों प्रोडक्ट्स में एक ही लेंस है, बट लेकिन ये केस नहीं है, क्योंकि डीएसएलआर का लेंस हम चेंज कर सकते हैं, हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से कोई भी लेंस ले सकते हैं, इसका अपना अलग ही मार्केट है। हम अलग अलग एंगल यूज़ करने के लिए, अलग अलग फीचर्स डालने के लिए कोई भी लेंस यूज़ कर सकते हैं। जो लो कॉस्ट डिजिटल कैमरा है वो सिर्फ एक ऑप्टिकल जूम और एक टेलीस्कोप जूम ही सपोर्ट करता है, जो कैमरा मूव करके मैनेज कर लेता है। ये दोनों कैमरा लेंस फीचर करते हैं जो सम एंगल पे चेंज हो सकते हैं। और अगर हम आईफोन को कंसीडर करें तो इसका लेंस एक ही जगह पर फिक्स्ड है। और सैमसंग जैसी कंपनी ने एक जूम लेंस एक स्मार्टफोन में भी इंटीग्रेट किया था, पर लेकिन ये इतना ज़्यादा डिमांडिंग फीचर नहीं था, क्योंकि इतना बड़ा कैमरा लेंस फ़ोन को काफ़ी हद तक भारी कर देता था और मोटा भी कर देता था। और अगर हम लेंस चेंज करने की बात कर ही रहे हैं तो कस्टमर ऐसी किट्स भी बाय कर सकते हैं जो अलग-अलग तरह की एंगल और मैग्नीफिकेशन को सपोर्ट करते हैं। बट ये भी इतना ज़्यादा पॉपुलर फीचर नहीं था, क्योंकि फ़ोटो लेते समय लोग इतने ज़्यादा कैमरा लेंस को साथ कैरी करना पसंद नहीं करते थे, इस वजह से ये भी इतना डिमांडिंग फीचर नहीं रहा था। और अब हम इस पॉइंट पे आ चुके हैं कि डीएसएलआर कैमरा और डिजिटल कैमरा के जो लेंस है वो आईफोन के साथ इतने अच्छे तरीके से काम नहीं करते हैं, और एप्पल को मजबूरी में एक सिंगल कैमरा ही लगाना पड़ा अपने आईफोन में, जो सिर्फ वाइड एंगल व्यू सपोर्ट करता है और कोई भी ऑप्टिकल जूम सपोर्ट नहीं करता है और ना ही कोई डेप्थ कंट्रोल सपोर्ट करता है। बट फ्रेंड्स, एप्पल ने अपना सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ किया हुआ था, उसी की मदद से उन्होंने कैमरा में मैक्रो शॉट्स भी लिए थे अपने सॉफ्टवेयर की ऑप्टिमाइजेशन के ज़रिए से। हार्डवेयर लिमिटेशन की वजह से एप्पल ऑप्टिकल जूम और पोर्ट्रेट मोड डालना चाहता था, पर डाल नहीं पाया, जो कि यूज़र्स को डेप्थ कंट्रोल का फीचर दे, दे सकता। बट इवेंचुअली एप्पल को इसके लिए एक और कैमरा चाहिए था और यही चीज़ उन्होंने अपने आईफोन सेवन प्लस के साथ की थी पहली बार, जिसमें एक वाइड एंगल लेंस था और एक मैग्नीफाइड टेलीफोटो लेंस भी था, जिसकी मदद से आईफोन में पहली बार टू टाइम्स ऑप्टिकल जूम आया था और डेप्थ कंट्रोल भी आया था। पर फिर एप्पल ने तीसरा कैमरा क्यों लगाया अपने आईफोन 11 प्रो में पहली बार? ये इसलिए ज़रूरी था क्योंकि एप्पल अपने कस्टमर को एक नया कैमरा एंगल देना चाहता था। एक लेंस की मदद से आईफोन स्टैंडर्ड वाइड फ़ोटो लेता है और दूसरे टेलीफोटो लेंस के साथ मैग्नीफाइड फ़ोटो लेता है हाई क्वालिटी में।
और फिर थर्ड अल्ट्रा वाइड लेंस के साथ आईफोन 120 डिग्री तक फ़ोटो खींच सकता है, ताकि यूज़र ज़्यादा से ज़्यादा सराउंडिंग्स कैप्चर कर सकें एक ही शॉट में। और ये सारे फीचर्स सिंगल लेंस के साथ पॉसिबल ही नहीं थे। और तीन लेंसेज को एक ही कैमरा सिस्टम में बनाने की वजह से वो तीनों एक साथ काम कर सकते हैं, जैसे कि फ्रेम के बाहर फ़ोटो खींचना, जिसकी मदद से एक नॉर्मल वाइड एंगल फ़ोटो को भी फ़ोन अपने आप अल्ट्रा वाइड में कन्वर्ट कर सकता है। और ये इसलिए पॉसिबल है क्योंकि एक अल्ट्रा वाइड लेंस भी उसी के साथ काम कर रहा है और दोनों एक साथ फ़ोटो खींच रहे हैं। जैसे कि आईफोन में तीन कैमरास हैं और मल्टी कैमरा की होने की वजह से तीनों कैमरास में एक ही बार में हम रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। और ये क्रिएटर्स को फुटेज दे सकता है बिना किसी और एफर्ट के, जस्ट एक सिंपल रिकॉर्डिंग के साथ। और इसलिए एप्पल ने अपने आईफोन में तीन कैमरास दिए हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी और वीडियोस के लिए।